तो जी एक वार आज फिर से भाई सफ़र जंगल का दोरा और आपको कुछ दिखाते हैं सर्दियों का मोसम है परिंदे बहुत खम है मगर फिर भी कहीं न कहीं से कुछ ने कुछ पुनित भाई में डूंडी लेते हैं आज गोसला देखा है तेड़ के उपर बहुत ही ज्यादा कुछ रहता है काटे काफी सारे लगी है वाई के पड़े देखी जान जाला दिनकारी में घुज गज गए आज काटे होगे आज क्या दिखा होगी तो जाल माल मसाला कर दोस्तों काटे दार जाडियां और जालियों के बीच ने पुनित भाई हम लोग यहाते रहते हैं अक् बिला है देखने के लिए वह आपको दिखाएंगे के सामने जो है गहुंसला है पेड़ पर एक है कि देखनी को इसकी जाएगी है के इसमें है क्या हुआ है कि रास्ता कि दर से देखो पहले है रहाट डल लो पिला रहाम जै काटे जादे हैं कि अधिक कुछ भी नहीं है साथ है चोड़ा चली गई थंड का समय इस वकत कोई भी जो है परिजाते बिलेट नहीं कर रही है और बच्चे बड़े हो गए है घुष्टले को छोड़ दिया गया है घुष्ट हो चुका है कुछ भी नहीं रहा है इसमें सर्दी का मोसम इं द कि अक्सरी अपने होटले बनाते हैं बरसात के मौसम में या भी बाहर के डाइम पर जब सावन के असपास तो जी वहां तो जदा कहा है हमें मिला नहीं वागर देखतें कुछ और मिलता है तो उसे भी दिखाएंगे आपको अब जो आप जी जांदो कुछ नहीं है माल वजय को सकी यह है कि ठंड बट रही है वह ज्यादा अब आप जादा अब भी ठंड ने परिंदे बच्चों को देखें अपने अपने आपको देखेंगे या फिर थंड से बचें तो इसलिए रहां दो होचला बना रहे हैं कि अनदर एक्टिविटी देख रही है परिंदे बहुत कम देखने को मिले हैं और जो अंडे अर बच्चे कहीं को दिखाईबे दे रहे हैं और सापो का सीजन के लागा है कहीं साफ गरवाड़ दिखाई दे ए तिस्टेम और वहींने दिखाई दे नहीं कि अब जए ठंड का मौसम आगया दो महीनें जो और इसे बीवाइ